तो हम बात करने जा रहे हैं मैकेनिक्स के सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक की, जो कि है सेंट्रॉइड। देखो होता क्या है सेंट्रॉइड में, सेंट्रॉइड जो होता है उसके ना दो तरीके से क्वेश्चन आते हैं हमारे IPU के, मतलब IPU के क्या हर जगह ही ऐसे क्वेश्चंस आते हैं। तो होता क्या है सेंट्रॉइड में, या तो वो आपसे वैल्यू निकलवा लेगा। अच्छा, अगर मैं लास्ट ईयर की ही बात करूं तो मिड टर्म के अंदर जब मैंने पेपर दिया था तब एक क्वेश्चन आया था वैल्यू वाला, और एंड टर्म में अगर बात करूं तो प्रूफ करने को आया था वैल्यू, मतलब सेंट्रॉइड की वैल्यू किसी फिगर की, जैसे मेरे साथ मेरे ख्याल से शायद सर्कल पूछा था, सर्कल की वैल्यू में प्रूफ करने को आई थी। और मिड टर्म में एक सेंट्रॉइड मतलब फिगर दे रखी थी दो मिक्स करके, और उसका हमसे क्या पूछा हुआ था, सेंट्रॉइड बताओ। <clears throat> तो हम सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं फॉर्मूले क्या क्या होते हैं सेंट्रॉइड के। देखो अगर हम बात करें रेक्टेंगल की, तो हमारा जो रेक्टेंगल का सेंटर होता है ना वो पहले बीच में होता है, उसके बाद ये जो होता है बेस बाय टू, कहाँ से एक्स एक्सिस से डिस्टेंस होता है। अच्छा वाई से बात करें तो इसका कितना डिस्टेंस होता है, एच बाय टू। हमें इस, अच्छा बात आती है कि भैया हम इसे याद क्यों कर रहे हैं, तो हम इसे याद इसलिए कर रहे हैं, और देखो मैंने यहाँ पर ना सबके एरिया भी लिखे हुए हैं। अभी जब मैं क्वेश्चन कराऊंगा ना क्वेश्चन बहुत आसान हो जाएगा हमारा। देखो जिसने इन वैल्यूज को याद कर लिया ना, H by two, B by two, या फिर जो मैंने लिखी हुई है four R by three pi, इनको याद करने से आपका क्वेश्चन इतना आसान हो जाएगा कि आपको लगेगा ही नहीं कि मैं कुछ बहुत हार्ड चीज कर रहा हूँ। और बच्चों के मन में इसके लिए खौफ बैठा होता है, अगर आप किसी से पूछोगे ना सेंट्रॉइड, तो भाई साहब इतना मुश्किल क्वेश्चन लगता है उन्हें ये। बट मेरे, मेरे को तो ऐसा लगता था कि सबसे आसान मुझे पेपर में सबसे पहले दिखते ही ना मैं इसी को सॉल्व करता था। हाँ प्रूफ वाली बात अलग है, प्रूफ का ही मैं बताऊंगा उसके अंदर होता क्या है। चलो देखते हैं। अब मैंने बात कर ली रेक्टेंगल की। दूसरी फिगर है मेरे पास कौन सी, सेमी सर्कल। सेमी सर्कल में क्या होता है, नीचे तो मेरे पास क्या होता है, आर होता है, ठीक है, मतलब ये तो मेरा रेडियस ही हो गया। अगर मैं बात करूं वर्टिकल पे, तो वर्टिकल पे जो इतना सा पार्ट होता है ये क्या होता है, four R by three pi, और बचा हुआ सिंपल से क्या होगा, R minus four R by three pi. ठीक है, अब अगर एरिया की बात करूं तो सर्कल का पूरा pi R square by pi R square होता है, और सेमी सर्कल है तो बाय टू भी हो जाएगा। ठीक है, इतनी बात भी समझ आ गई। उसके बाद सेंट्रॉइड, मान लो इसका सर्कल जो इसका सेंटर होता है ना राइट एंगल ट्रायंगल का, वो भी कहाँ होता है, सेंटर पर ही होता है। इसकी वैल्यू नीचे base by three, base by three, ठीक है। हाइट में बात करें तो two H by three and H by three. Area half base into height. अच्छा, अब आती है हमारे पास फिगर क्वार्टर सर्कल। देखो क्वार्टर सर्कल में होता क्या है, क्वार्टर सर्कल की जो वैल्यू आती है ना, अगर हम सेंटर की बात करें उसका सेंटर कहीं यहाँ कहीं लाई करता है। उसके बाद इसका एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस से डिस्टेंस देख लेते हैं, ये होता है four R by three pi, ठीक है। तो बचा हुआ कितना हो जाएगा, बचा हुआ हमारे पास होता है R minus four R by three pi.
सिंपल। और एक चीज और, इसमें यहाँ पर भी यही होता है। अच्छा, इसके एरिया की बात करूँ तो सेमी सर्कल का pi r square by two होता है, तो इसका क्या होगा, pi r square by four. तो अब हम इसका एक क्वेश्चन देख लेते हैं, ठीक है। क्वेश्चन कुछ इस तरीके का है, ये क्वेश्चन दे रखा है, मैं बताता हूँ सबसे पहले इसमें करना क्या होता है। सबसे पहला काम किसी भी सेंट्रॉइड के क्वेश्चन को देखते ही, अगर मुझे एक्सिस दी हुई है तब तो ठीक है, अगर एक्सिस नहीं दी हुई तो कुछ नहीं करना। ये जो लाइन दे रखी है ना, जैसे हम एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस मानते हैं, मान लो ये मेरी पूरी की पूरी अब एक लाइन जो है ये वाई एक्सिस है और यहाँ से मेरी एक्स एक्सिस निकल रही है। सबसे पहला काम यही करना है। उसके बाद अब मुझे दोनों के ना अलग अलग शेप्स बनाने लिए, मैं भी ऐसी करता था, मुझे बहुत आसान लगता है ये तरीका, तो मैं चाहता हूँ आपके साथ भी यही शेयर करूँ। अच्छा, होता क्या है, देखो सबसे पहली शेप मैंने क्या ली, ये क्वार्टर सर्कल। अभी हम क्वार्टर सर्कल का फॉर्मूला पढ़ के आए अभी अभी। ये क्या होता है, अगर हम इसका सेंटर लोकेट करना चाहें तो कहाँ होता है, सेंटर पर लोकेट होता है। तो हम एक काम करते हैं, सबसे पहले इसी का क्या कर लेते हैं, क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। अभी मैं बताता हूँ ये इतना इतना हार्ड क्यों लगता है बच्चों को। हार्ड इसलिए लगता है, सबसे पहले मुझे बताओ एरिया क्या होगा सबका। अगर मैं एरिया निकालना चाहूँ तो एरिया होगा क्या, तो देखो एरिया, पहले हम एरिया निकाल लेते हैं दोनों का। अगर मैं क्वार्टर सर्कल की बात करूँ तो क्या होता है, pi r square by four, ठीक है। अगर मैं ध्यान से देखूं मेरे पास जो इसके अंदर आर दे रखा है वो थ्री है, है ना, आर कितना है मेरे पास, थ्री है। तो अगर मैं इसका एरिया निकालूं तो क्या आएगा, पाई मतलब थ्री पॉइंट वन फोर ले लो, ठीक है, पाई मतलब थ्री पॉइंट वन फोर ले लो, थोड़ा एग्जैक्ट वैल्यूज आ जाएंगी। थ्री पॉइंट वन फोर इंटू में आर स्क्वायर मतलब नाइन और अपॉन में फोर। तो इसको जब मैं सॉल्व करूंगा ना तो मुझे मिलेगा सेवन पॉइंट जीरो सिक्स एट, ठीक है। सेवन पॉइंट जीरो सिक्स एट किसका एरिया आ गया, of this quarter circle, seven point zero six eight, ठीक है। अब निकाल लो दूसरा किसका, राइट एंगल ट्रायंगल का। राइट एंगल ट्रायंगल कैसे निकलता है, half into base into height. Half into base कितना होता है, बेस मेरे पास हो, बेस इसका देखो ध्यान से, बेस इसका कितना है थ्री, तो थ्री इंटू हाइट कितना है छः, टू थ्री या सिक्स, दैट इज our nine. तो हमारा एरिया है ना वो क्या है नाइन, एरिया क्या आएगा नाइन। अच्छा अब एक्स की बात कर लेते हैं, यहाँ पर एक्स की वैल्यू क्या है, देखो एक्स और वाई फाइंड करने के लिए हर एक फिगर का सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज होती है ना फाइंड करना कुछ भी फिगर में, तो वो यही होता है। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, मैं इसको थोड़ा लाइट कर लेता हूँ। देखो ये मेरा एक्स से डिस्टेंस है, ठीक है, और वाई से डिस्टेंस मेरा क्या है, ये डिस्टेंस है। तो हमें ना इनकी वैल्यूज ही अच्छे से फाइंड करनी होती है। अगर मैं इस फिगर में बात करूं तो मेरे पास ये कितना हुआ करता था, ये हुआ करता था अगर मैं four r by three pi, ठीक है, इतना पार्ट कितना है four r by three pi. अब देखो मुझे इतना तो four r by three pi पता है, बट मुझे नीचे तक पहुंचना है, तो उसमें मैं क्या करूंगा, four r by three pi plus six कर दूंगा, ये दिख नहीं रहा होगा तो मैं इसको कर लेता हूँ सही। Four R by three pi plus six कर लूंगा, है ना। अब मुझे क्या मिल जाएगा, ये पूरा का पूरा वर्टिकल डिस्टेंस मिल जाएगा ऑफ दिस फिगर। अच्छा, हॉरिजॉन्टल की बात करूं तो हॉरिजॉन्टल तो देखो ना अभी भी वही है, ये डिस्टेंस नीचे आकर भी कितना ही रहेगा, क्या होता है यहाँ पर four R by three pi, तो ये तो four R by three pi ही रहेगा, ठीक है। तो एक्स की बात करें तो एक्स क्या रहेगा, four R by three pi, Y की बात करें तो four R by three pi plus six. तो इसको जब मैं टोटल करूंगा तो मेरे पास वैल्यू क्या आएगी, पहले मैं इसको साफ कर लेता हूँ थोड़ा सा, वरना ये बहुत बेकार लगेगा, ठीक है। तो मेरे पास जो x की वैल्यू आएगी ना ऑफ दिस, वो क्या आएगी, x कैसे आया, four R by three pi, four R by three pi करूंगा तो वन पॉइंट टू सेवन थ्री आएगा, ठीक है। और अगर इसके y की बात करूं तो सॉल्व करने के बाद four R by three pi plus six को, तो मेरे पास वैल्यू आएगी सेवन पॉइंट टू सेवन थ्री, ठीक है, ये आएगी मेरी वैल्यू। अब मुझे ए एक्स करना है, मतलब ए इंटू एक्स, तो निकाल लेता हूँ इसको, इससे मल्टीप्लाई करने के बाद कैलकुलेटर से मेरे पास वैल्यू आएगी एट पॉइंट नाइन नाइन सेवन, ठीक है, एट पॉइंट नाइन नाइन सेवन। और ए इंटू वाई करूंगा तो ए इंटू वाई करने पर मेरे पास वैल्यू आ रही है fifty one point four zero five. अच्छा, अब ये बात हो गई किसकी, क्वार्टर सर्कल की। अब मुझे बात करनी है किसकी, इस राइट एंगल ट्रायंगल की। अच्छा, राइट एंगल ट्रायंगल ध्यान से देखो ना, जैसी मैंने फिगर बनाई थी उसकी उल्टी है, है ना। फिगर मैंने पढ़ाई है ये वाली, और फिगर बनी कैसे हुई है, बनी है कुछ ऐसे, मतलब अब इसका बेस ऊपर चला गया, हाइट अब डाउनवर्ड आ गई है। कुछ नहीं, सिंपल इसका फॉर्मूला क्या होता है ध्यान से देखो, यहाँ होता था बेस बाय थ्री और बेस बाय थ्री, यहाँ होता था एच बाय थ्री और two H by three. Normal देखो यहाँ इसका सेंटर लोकेट होगा, यहाँ से यहाँ तक मतलब base by three is X and Y को देखो हम सेंटर लेते थे इस तरफ से, बट अब देखो ये हमारा एच बाई थ्री होगा, तो मेरा वाई एक्सिस ऊपर की साइड थोड़ी है, अब मुझे कहाँ लेना है वाई एक्सिस, नीचे की साइड, तो मेरा दूसरा क्या होगा Y two H by three से आंसर आएगा। इसमें बस इतना सा काम था। तो देखो अब ये लोकेट हो गए सारे, मैं इनको मिटा देता हूँ वरना ना कंफ्यूजन क्रिएट हो जाएगा, और इसको कर देता हूँ रब। अब देखो क्या होगा इसके बाद, अब जब मैं इन वैल्यूज को सॉल्व करूंगा ना तो मेरे पास जो वैल्यू आएगी वो आएगी वन। वन कैसे, बेस बाय थ्री और बेस कितना है three, three by three is one. Y की बात करूं टू एच बाई थ्री पे रखने पे वो क्या आएगा फोर, और अगर मैं एक्स इंटू ए करूं मतलब that is our nine, and nine into four मतलब ए वाई करूं तो थर्टी सिक्स। हमें क्या करना होता है, इन सबका सम निकालना होता है, ए एक्स और ए वाई का। ए एक्स का सम करो कितना आएगा सेवनटीन पॉइंट नाइन नाइन सेवन, और अगर मैं इसका सम करूंगा तो आएगा eighty seven point four zero five, ठीक है। ये हमारा सम आ गया ए वाई का। अच्छा, हमें एरिया का भी सम करना होता है, एरिया का सम करो sixteen point six zero six eight answer आया, तो अगर मैं बात करूं मेरा टोटल सेंट्रॉइड आएगा कितना, ठीक है, ये तो हमने अब सारा सॉल्व कर लिया, अब बस एक काम और रह गया है। हमें क्या करना होता है, सेंट्रॉइड निकलता कैसे है, एक्स पॉइंट का अगर मैं बात करूं तो sigma A X upon sigma A कर दो, ठीक है, हमारी वैल्यू आ जाएगी। अगर मैं वाई वाई पॉइंट की बात करूं तो sigma of A Y by sigma A कर दो, इससे हमारा क्या आ जाएगा, वाई पॉइंट आ जाएगा। अगर तुम बात करो तो इसको सॉल्व करने के बाद, मतलब अगर मैं सिग्मा ऑफ ए एक्स लिख लूँ 17.987 है ना, 17.997 बाय 16.068, तो मेरे पास वैल्यू क्या आएगी, वैल्यू will be 1.12 metre. तो ये सेंट्रॉइड का एक्स पॉइंट, वाई पॉइंट की बात करूं तो वाई पॉइंट आएगा 87.405 बाय 16.068, ठीक है, तो वाई पॉइंट क्या आएगा 5.3, 5.439 मीटर, ठीक है। ये हो गया हमारा किसका क्वेश्चन, सेंट्रॉइड का। देखो सेंट्रॉइड में ना बहुत आसान होता है, बस आपको ना वैल्यूज को किस तरीके से एक्स और वाई में अरेंज करना है वो सबसे इंपॉर्टेंट है। और ज़रूरी नहीं है एक्सिस हमेशा आप बनाओ, क्या पता क्वेश्चन में आपको एक्सिस गिवन हो, अगर नहीं गिवन तो जो हमारी बाय डिफॉल्ट होती है ना वही लो और उसको सॉल्व करो। बस इस चीज़ का ध्यान रखना, जो फिगर हमने एज अ फॉर्मूले में पढ़ी है अगर वो उल्टी सीधी हो रही है तो उसमें मेरी उसकी वैल्यू क्या थी। क्वेश्चन करोगे ना 2 से 3 आराम से सॉल्व हो जाता है सेंट्रॉइड का क्वेश्चन, इतना कुछ खास नहीं होता। तो अब हम बात कर लेते हैं कि हम सेंट्रॉइड के किसी भी फॉर्मूले को कैसे प्रूफ कर सकते हैं। देखो सबसे पहली बात, प्रूफ स्टार्ट होते ही मैं आपको बता दूं सब में एक चीज कॉमन होती है। देखो ये फिगर है, ठीक है, किसी भी फिगर की बात करियो सबसे पहले उसमें से एक एलिमेंट्री स्ट्रिप काट लो। जैसे यहाँ पर दिख रहा होगा मैंने dy की एक एलिमेंट्री स्ट्रिप को एज्यूम किया है, उसके बाद उसका dy होगा, ठीक है, मतलब dy नाम, मतलब dy लेंथ की थिकनेस की एक मैंने स्ट्रिप जो है उसमें से बनाई है। अब देखो होता क्या है, मैं इसको लिखूंगा कैसे, assume an elementary strip of thickness dy, ठीक है, dy थिकनेस की मैंने एक स्ट्रिप काट ली। अच्छा, अगर इसमें ध्यान से देखोगे हमें ना जब कभी भी हम कोई भी स्ट्रिप रखते हैं तो वो कैसी होती है, रेक्टेंगुलर शेप की होती है। हमें सबसे पहले उसका एरिया लिखना होता है। अगर मैं इस स्ट्रिप की एरिया लिखना चाहूँ तो मेरे पास डीए कितना होगा, तो डीए की मैं बात करूँ, देखो मैंने यहाँ पर तुम्हें स्पेसिफिक कर दिया कि इसका जो बेस है ना मैंने बी वन लिख लिया, क्या लिख लिया, बी वन। तो अब मैं क्या लिख सकता हूँ, बेस इंटू हाइट, मतलब अगर मेरा बेस मतलब ये हो गया B one into D Y, ठीक है, क्योंकि नीचे बेस में बी वन है और ऊपर कितना है डी वाई, ठीक है, ये तो स्ट्रिप का एरिया हो गया, ठीक है। उसके बाद क्या करना होता है, उसके बाद देखो हमारे पास फॉर्मूला क्या होता है, हमने छोटी क्लासेस में पढ़ा होता है, अगर हम छोटे वाले पॉइंट को बड़े वाले पॉइंट से क्या करना चाहें, इक्वेट करना चाहें, तो मैं कैसे लिखूंगा, B one by H minus Y, ठीक है, is equals to B by H. ये लिखा क्या मैंने, देखो हुआ क्या, छोटी वाली स्ट्रिप का बेस कितना है, बी वन। अच्छा, अगर मैं इसकी बात करूं इस वाले इसकी। तो इन टोटल मेरा निकला क्या इस वाले ट्रायंगल में, एच माइनस वाई क्या है हमारा ये ट्रायंगल का हाइट। तो वही मैंने लिखा इस छोटे वाले ट्रायंगल का पहले बेस, ठीक है। मान लो पहले मैं इस वाले ट्रायंगल की बात कर रहा हूँ तो इसका बेस और इसका हाइट, तो इसका हाइट एच माइनस वाई है और इसका बेस कितना है बी वन है, तो मैंने उसको अपॉन में लिख दिया। बड़े वाले ट्रायंगल की बात करूँ तो सीधा सा बी और एच दिख रहा है। तो ये हमने छोटी क्लासेस में से पढ़ा हुआ है, बट मैंने आपको ना वो करवा दिया रिवाइज कि आप इसको भूलो ना, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, ये हो गया। अब यहाँ से मेरी वैल्यू जो आएगी ना बी वन की, मैं यहाँ लिख लेता हूँ, बी वन की जो वैल्यू आएगी डायरेक्टली पुट करता हूँ, ठीक है। D A is equals to B one की यहाँ से वैल्यू आएगी H minus Y by H into B और डी वाई, ठीक है। ये भी काम हो गया। अब मुझे क्या करना होता है, हमेशा ना स्ट्रिप का मोमेंट निकालना होता है। ये स्टेप्स ना याद रखो, एलिमेंट्री स्ट्रिप काटी, उसके बाद उसका एरिया निकाला, देन उसमें अगर मेरे पास कोई अननोन कोई क्वांटिटी है तो उसको उन क्वांटिटीज में चेंज करो जो हमारे बड़े ट्रायंगल की है, ठीक है। तो इसमें तो हमें करना पड़ गया, सर्कल वाली में देखोगे ना वो करना भी नहीं पड़ता उसके अंदर। तो चलो देखो, अब मुझे मोमेंट निकालना है किसका, स्ट्रिप का, moment of elementary strip, elementary strip, elementary strip का मुझे मोमेंट निकालना है। तो अगर मैं मोमेंट की बात करूं, मतलब जिसका एरिया डी ए है, तो अगर मैं बात करूं तो उसका मोमेंट कैसे निकलेगा, वाई इंटू डी ए, मतलब डिस्प्लेसमेंट और फोर्स, मतलब एरिया और फोर्स, ठीक है। अब डी ए इंटू वाई, हमेशा देखो इसका ना मोमेंट भी यही आएगा, मतलब दो चार चीजें तो फिक्स है, एक तो ये कैसे निकलेगा और एक ये, इस चीज का ध्यान रखना। वैल्यूज बहुत आसान है, एक एक दो सामने देखोगे ना खुद समझ आ जाएगा। बच्चे क्या करते हैं ना, छोड़ के आते हैं इसे, इसलिए ना ये बहुत ज्यादा इनको लगता नहीं है कि आएगा, बट आ जाता है पेपर में। अब देखो y ऊपर से डीए की वैल्यू कितनी आई, h minus y by h into B D Y, ठीक है। तो एंटायर पूरे उसका कितना आ जाएगा मोमेंट, तो हम पूरे का निकालते हैं, moment of, moment of entire, moment of entire area, पूरे एरिया का मोमेंट कितना आएगा, वो आएगा, अगर मैं इसको इंटीग्रेट कर लूं पूरे को, है ना, कोई छोटी चीज को अगर मैं इंटीग्रेट करता जाऊं करता जाऊं तो एक टाइम पर क्या हो जाएगी, बड़ी हो जाएगी। तो इसी को मैं क्या कर रहा हूँ, इंटीग्रेट कर रहा हूँ जीरो टू एच, ठीक है। इंटीग्रेट करा तो मेरे पास वैल्यू क्या बची, h minus y by h, ठीक है, और अंदर क्या बचा, डी वाई, ठीक है। ये आ गई वैल्यू बी वाले की। अब बी इंटू में जीरो टू एच, ठीक है, इसका जब मैं इंटीग्रेशन, मतलब अभी तो मैं इंटीग्रेशन नहीं कर रहा, इसको मैं अंदर मल्टीप्लाई कर लेता हूँ, एक काम करता हूँ, तो ये क्या बना, y minus y square by h, ये बच गई value, that is our d y.
तो जब मैं इसको इंटीग्रेट करूंगा तो मेरी लास्ट में जो वैल्यू आएगी ना वो आएगी इस पूरे की B H square by six. इस पूरे को इंटीग्रेट करने के बाद और लिमिट्स पुट करने के बाद मेरी वैल्यू आएगी B H square by six. अभी मैं इसका सिर्फ हिंट नहीं दे रहा, मतलब आपको जो करना है ना वहां वो बता रहा हूँ। मैं सर्कल वाला आपके साथ शेयर कर दूंगा, मैं सिर्फ ट्रायंगल वाला करवाऊंगा, रेक्टेंगल वाला भी शेयर कर दूंगा, आप उसको देख लेना, ठीक है। उसके बाद अगर मेरा वाई सेंट्रॉइड है, अगर मेरा y is centroid, y is centroid of triangle, y is centroid of triangle, तो मेरे पास वैल्यू कैसे आएगी? मोमेंट ऑफ एरिया कितना होता है? मोमेंट ऑफ एरिया जो हम पढ़ चुके हैं, मोमेंट ऑफ एरिया क्या होता है? एरिया इनटू दैट पॉइंट, मतलब मैंने वाई बार लिख दिया, half into base into height, मतलब एरिया इनटू में वाई बार। तो देखो वैल्यू क्या आएगी अगर मैं कंपेयरिंग करूं दोनों का, कौन कौन सी इक्वेशन का, एक इस इक्वेशन का और इस इक्वेशन का, तो मेरे पास वैल्यू क्या आएगी आफ्टर कंपेयरिंग बोथ, मतलब कंपेयर फर्स्ट एंड सेकंड करूंगा ना, कंपेयर फर्स्ट एंड सेकंड करूंगा तो मुझे जो वैल्यू मिलेगी वाई बार की वो मिलेगी एच बाय थ्री, जो कि मुझे चाहिए था। अब देखो हम ये नहीं करते कि एक्स बार भी निकालें वाई बार भी निकालें, मतलब एक्स का भी पॉइंट निकालें सेंट्रॉइड का और वाई का भी निकालें, हम किसी एक पॉइंट को लिख के सिमिलरली लिख सकते हैं कि हाँ मेरा एक्स पे पॉइंट भी इतना आएगा। तो मैं सिमिलरली क्या लिख सकता हूँ, सिमिलरली तुम ये भी तो लिख सकते हो कि मेरा जो एक्स बार आएगा वो कितना आएगा, that is our B by three. तो आई होप आपको ये समझ आया होगा। अब मैं आपके साथ ना अगली दो स्लाइड्स में उसको एंटर कर दूंगा, आपकी जो सर्कल वाली है और रेक्टेंगल वाली, मतलब फोटो जो मैंने अपनी कॉपी में करा हुआ है बहुत साफ लिखा हुआ है, मेरी राइटिंग साफ है, बस थोड़ा सा ना ये पेन टैप पे दिक्कत होती है क्योंकि अभी आदत उतनी है नहीं, बट धीरे धीरे आप मेरी कॉपी में देखोगे आपको सब समझ आ जाएगा। मैंने ट्रायंगल वाला कराया, रेक्टेंगल और सर्कल वाला मैं आपको भेज दूंगा। सेम प्रोसेस होता है, स्ट्रिप का सबसे पहले एरिया निकालते हैं, देन उसका मोमेंट, मोमेंट भी y, y dot D A से ही शुरू होता है, बट वैल्यू जो वहां पे हम पुट करते हैं ना वो धीरे धीरे चेंज हो जाती है। आप देखोगे ट्रायंगल का ही मुश्किल होता है, सर्कल का बहुत आसान होता है। आप मैच करोगे तो आपको सारी वैल्यू सेम मिलेगी।